नमस्कार किसन भाईयों आज की वीडियो में बात करेंगे धान की फिसल में लगने वाले रोगों के बारे में और उसकी रोगताम कैसे की जाए उसकी समस्त जानकारी आपको इस वीडियो के मातिन से देने वाले हैं तो आप वीडियो को अंतक चरूर देखें और वीडियो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर पैल आइकन शिरूर प्रेस करें तो चलिए शुरू करते हैं जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कि धान की फसल में जो भी दबा यहां प्रियोक की जाती है लगवग हमने यहां पर सभी को रखा है तो आपको धान की फसल के लिए किस दबा का प्रियोक किस रोग के लिए करना है उसकी जानकारी आपको इस वीडियो को अध्यम से मिलेगी तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तो बात करते हैं दान की फसल में लगने वाली माहुक जो की बहुत ही खतरनाक रोग है उसकी रोग थम के लिए कौन सी दबा का प्रियोग करें, दान की फसल में माहू की दबा की रूप में आप इस प्रिकार से BPMC 50% इसका उप्योग कर सकते हैं, यह एक लीटर आप दाई से तीने कड़ में इसका प्रियोग कर सकते हैं, उतकी बाद आप यहां पर देख सकते हैं, पाइ मेट्रोजन 50% एक दबा आप यह भी ले सकते हैं, पाइ मेट्रोजन 50% भी आप जैसा कि आप देख सकते हैं, यह 500 ग्राम का डबा है, इसका प्रियोग भी आप 5 बीगा तक कर सकते हैं, और साले साथ तक भी आप इसका इस्प्रेक कर सकते हैं, उसके बाद आपको दान की फसल के लिए आवर सकता है, इल्ली की दबा की, तो उसके लिए आप किलोरोफायरिफोस 50% और साइफर मेथिन, इसका प्रियोग करें, अगर आपकी फसल में ज्यादा इल्ली है, तो उसकी अलावा जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, प्रिपैन उफास 40%, साइफर मेथिन 4%, और उसके अलावा अगर फिर भी आपकी इल्ली कंट्रोल नहों हो रही हो, तो आप हैमेटीन, बेंजवेट इन तीनों का स्प्रे कर सकते हैं, और आपकी धान की फसल में लगने वाली फंगस के लिए आप एक्जा कहुना जोल जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक्जा कहुना जोल आप इसका इसप्रे भी कर सकते हैं, जो कि 5% ऐसी लिक्विट फॉम में आपको मिलता है, यह भी आप 5-7 वीगा, फिर 2-3 कड में इसका इसप्रे कर सकते हैं, उसके बा पर आप देख सकते हैं, ओनियन गोल्ड, एवकोना जोल 6.7 परचन, और कैप्टन 26 परचन, यह आप एक इकड़ में इसका इसप्रे कर सकते हैं, और उसके अलावा आपकी फसल में जैसे की करदन तोड, उसके लिए टाइक, साइको जोला फॉस, जो कि 75% डबली जी में आता है, उसका इसप्रे आप करें, और इस इन दवाओं में आप एक लिक्विट फोर्मेज जैसे की चिप को आपको मिलाना है, वो भी आपको फैलाने वाला चिप को इस्तिमाल करें, जिससे कि आपको आपकी जो फसल है, उसमें दवा का जो इसप्रे करेंगे, रिजल्ट भी आ आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, और यहाँ पर आपको किलोरो या प्रफैनो फास्प, आप 500 ग्राम प्रतिय कर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर 100 ग्राम है, यह भी आप एक से डेड़े कड में आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, इ वाली माहू, इल्ली, गर्दन तोड, आधी, सभी बीमारियों का इलाज एक ही दवासे हो जाएगा, तो आसा करते हैं कि आपको जनकारी अच्छी लगी होगी, जनकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और साथ ही वीडियो को अनने दूस्तों के साथ सेर करें, धन्यवाद,